Guys, RIVOT motor NX hundred के बारे में आप लोग काफ़ी समय से पूछ रहे थे कि ये व्हीकल इंडिया में कब आएगी। बस हम इस गाड़ी के बारे में सुनते जा रहे हैं, ये स्कूटर कब हमको रोड पे देखने को मिलेगी और ये गाड़ी अभी तक क्यों नहीं आई है, ये सवाल भी काफ़ी समय से आप लोग पूछ रहे थे। तो आज इस वीडियो में इस व्हीकल की सारी डिटेल देने वाला हूँ, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करूँ अगर rivot motors की, तो इन्होंने ये स्टार्टअप किया था, बोल सकते हो स्टार्ट किया था इस स्कूटर का डेवलप करना नवंबर 2019 में। वादा किया था कि इंडिया की सबसे सस्ती और ज़्यादा रेंज देने वाली स्कूटर होने वाली है और साथ ही साथ मॉडर्न फीचर्स के साथ होने वाली है ये स्कूटर। कंपनी के बहुत सारे वादे थे और वादे हैं, क्योंकि अभी तक ये व्हीकल इंडिया में आई नहीं है और बोल सकते हो इंडिया में टेस्ट करते हुए देखा भी नहीं गया। अभी भी इस स्कूटर पे टेस्टिंग चल रही है, इस व्हीकल पे टेस्टिंग चल रही है, इस व्हीकल पे अभी भी आर एन डी हो रही है। अब क्या क्या चीज हो चुकी है उसके बारे में एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहली चीज तो यहाँ पे इस स्कूटर में आपको स्पोर्टी डिजाइन हेडलाइट देखने को मिलता है और आपको ऑल एलईडी सेटअप है। जो जो चीज हो चुकी है इस व्हीकल पे उसी चीज के बारे में बात करूंगा। जो चीज पेंडिंग है वो पेंडिंग अभी भी है। यहाँ पे आपको इस स्कूटर में शार्प एज देखने को मिलता है, जो कि इस स्कूटर को बहुत ही बेहतर बनाता है दूसरे स्कूटर में। दूसरे स्कूटर आपको राउंडिश लगती है, ये थोड़ी सी स्पोर्टियर लगती है बिकॉज ये कर्ट्स एंड क्रीज आपको बहुत बेहतर दिए गए। Razor sharp LED tail light देखने को मिलता है, जो कि अगेन एक यूनिकनेस प्रोवाइड करता है इस व्हीकल को। एन एक्स टू हंड्रेड कैसे हुआ इस व्हीकल का नाम? पहले था इस व्हीकल का नाम मार्क टू, फिर बाद में कंपनी ने इसको चेंज करके एन एक्स वन हंड्रेड में कन्वर्ट किया है और इसी नाम से ये इंडियन मार्केट में आने भी वाली है। यहाँ पे इस व्हीकल का जो मोटर है वो काफी इंप्रेसिव मोटर है। पावर जनरेट कितना होगा अभी तक कंपनी की तरफ से कुछ रिवील नहीं है, लेकिन टॉर्क का रिवील हो चुका है। 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क, रॉ टॉर्क देखने को मिला। रॉ टॉर्क क्या होता है, जो कि 150 का जो टॉर्क है पूरा का पूरा व्हील पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको एडवांस रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि 35% रीजनरेट करके दे देगा बैटरी को। राइड के लिए एक और अच्छी फैसिलिटी दी गई है इस व्हीकल में। यहाँ पर राइड सेटिंग दी गई है, लाइक फैमिली मेंबर के हिसाब से आप राइड को सेट कर सकते हैं कि किस बंदे को कितनी स्पीड पे चलना चाहिए, वो कितना किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकता है, वो सब कुछ सेट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस स्कूटर में एक लॉक पैटर्न दिया गया है, जैसे आप मोबाइल पे लॉक पैटर्न करके अपना मोबाइल को अनलॉक करते हैं, वैसे ही हर फैमिली मेंबर का एक लॉक पैटर्न होगा। बस वो लॉक पैटर्न से उस व्हीकल का अनलॉक करना है और वो जो भी प्रोफाइल होगा, जो भी पैरामीटर सेट होगा, उस राइडर के हिसाब से वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो बैटरी है उस पर बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी यूज किया है कंपनी ने। स्मॉल बैटरी यूज की है और चार बैटरी यूज की है और इसके फ्लोर बोर्ड में यूज किया गया है। फ्लोर बोर्ड काफी मोटा देखने को मिलता है इस स्कूटर में, लेकिन जो सिंगल बैटरी है वो 70 किलोमीटर की रेंज देती है और ऐसे चार बैटरी है तो कंपनी बोल रही है कि सबसे ज्यादा रेंज देने वाली ये स्कूटर इंडिया की होने वाली है 280 kilometre with a single charge. वो तो आईडीसी कंडीशन में एक्चुअल में इसका रेंज कम होगा, लेकिन तो भी मैक्सिमम तो होगा ही होगा। पूरा का पूरा ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट होने वाला है क्योंकि इसको पूरा पूरा डिजाइन किया जा रहा है इंडिया में। सस्पेंशन ड्यूटी की बात करें तो रिवोल्ट मोटर NX 100 में आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक, रियर में आपको सिंगल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे मिड सेट मोटर दिया गया है, कोई भी आपको हब मोटर देखने को नहीं मिलता। बेल्ट ड्राइव दिया जाएगा इस स्कूटर में। यहाँ पे इस व्हीकल में जो टेक्नोलॉजी है वो थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल करा गया है, जैसे कि चार बैटरी है और बोल सकते हो सिंगल यूनिट ही है जो 280 का रेंज देगा। अगर वो बैटरी पूरी एम्प्टी हो जाती है तो यहाँ पे कंपनी ने एक emergency auxiliary power unit install की है जो कि साइलेंसर के रूप में शो होता है। इस स्कूटर में कहानी ये है कि अगर सारे बैटरी खत्म हो जाती है तो ऑक्सिलरी पावर यूनिट से जो बैटरी है, जो चार्ज्ड है, वो बैटरी से मिनिमम स्पीड में आप अपने घर तक पहुंच सकते हैं और इसको बोल सकते हो EV exhaust technology exhaust. Company ने फीमेल्स राइडर्स के लिए थोड़ा सा और ध्यान देके इसमें एक सेंसर यूज किया गया है जो कि फ्लोर बोर्ड पर रहेगा। अगर आपके हाथ में कुछ सामान है और आप अपने बूट स्पेस को ओपन करना चाहते हैं तो सेंसर में दो बार टैप करिए एंड वो सीट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ तक तो ऑलमोस्ट डेवलप्ड हो चुकी है। अब आया है इसके ऐप के ऊपर। ऐप डेवलपमेंट भी इनका लगभग हो चुका है। कंफर्म नहीं हुआ कि पूरा कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, लेकिन ऑन प्रोसेस चल रहा है। इन्होंने कुछ पिक्चर्स शेयर किए थे, वो चीज मैं आपको दिखा देता हूँ। अब बात आती है कि इस स्कूटर को कब लॉन्च किया जाएगा रिवोल्ट मोटर की तरफ से। अभी ये इंडिया में लॉन्च नहीं होगी बिकॉज अभी भी ये फंड रेजिंग में ही फंसे हुए, क्योंकि फंड रेज नहीं हुआ इनका प्रॉपरली। जब तक फंड रेज अच्छे से नहीं होगा, जब तक वो एक्वायर अमाउंट नहीं आएगा, तब तक प्रोडक्शन और इस पे आर एन डी नहीं कर पा रहे। इस कारण से कंपनी थोड़ी ठहर गई है, लेकिन जैसे ही फंड रेज कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ये व्हीकल पे वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा एंड उसके बाद ही आपको ये व्हीकल देखने को मिलेगी। मोस्ट ऑफ द जो स्टार्टअप कंपनियां हैं इंडिया में ईवी में, उनके साथ यही प्रॉब्लम चल रही है कि फंडिंग का इशू है। कोई इनको फंड का कर दे तो शायद और भी व्हीकल्स इंडिया में आ जाए, लेकिन अभी तक तो यही कहानी है कि पता नहीं कब इनका फंड रेज होगा और कब इनकी व्हीकल इंडिया में आएगी। आशा करता हूँ आपको अभी तक का ये अपडेट सुनकर अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अच्छे लगे तो प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।